हेलो दोस्तों, welcome to C for career, your ultimate stock market motivation. दोस्तों आज हम जिस स्टॉक को रिव्यू करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है और ये निफ्टी को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है, Bank Nifty को तो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। ठीक है, आप समझ ही गए होंगे मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूं। थोड़ी देर बाद बताता हूं कौन सा स्टॉक है। अगर आप पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंस्टाग्राम की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां पर जाके फॉलो जरूर कर लेना। डेली आपको एक से एक एजुकेशनल रील्स मिलेंगी, लोग बहुत पसंद करते हैं, वायरल भी होती हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस। स्क्रीन पर चलते हैं और बताता हूँ कौन सा वो स्टॉक है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बैंकिंग सेक्टर के लिए और Bank Nifty के लिए। ठीक है, हम आ गए हैं अपनी स्क्रीन पर। investing.com पर मैं चार्ट रिव्यू करता हूं, आप trading.com पर भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी एक खास बात है कि इसमें मल्टीपल चार्ट हम एक साथ देख सकते हैं। tradingview.com पर आपको पैसा देना पड़ेगा, यहाँ फ्री में है तो फ्री की चीज़ यूज़ करो। ठीक है, देखिए जो स्टॉक मैं रिव्यू करने वाला हूँ वो है HDFC bank, जिसका वेटेज है अराउंड 33% निफ्टी में। ठीक है, और ये Bank Nifty को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। अभी बताऊंगा थोड़ी देर बाद कि कैसे Bank Nifty को ये ड्राइव करता है। ठीक है, सबसे पहले इस स्टॉक को समझ लेते हैं। अगर आपने इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने का मूड बनाया है या ऑलरेडी इन्वेस्ट करके बैठे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सेल करूं या होल्ड करूं, तो ये वीडियो आपके लिए पूरा अंत तक देखना, और बिगिनर है तो ज़रूर देखना, काफ़ी अच्छी लर्निंग आपको मिलने वाली है आज। ठीक है, देखिए स्क्रीन पर देखिए दोस्तों, पहले हम शॉर्ट पाँच, सबसे पहले तो investing.com पर आपने चार्ट खोल लिया और यहाँ पर इसको इंडिया में कन्वर्ट कर लिया, इंडिया के टाइम जोन में, क्योंकि न्यूयॉर्क का दिखाता है, अमेरिका की वेबसाइट है, तो लंदन कोलकाता के टाइम जोन UTC +5:30 पर हम चले जाएंगे। ठीक है, अब ये इंडियन टाइम जोन में आ गया है। ठीक है, अब इस स्टॉक को हम रिव्यू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखते हैं, रेड कैंडल बनी हुई है। ओके, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी रेड कैंडल बनी हुई है, 1 आवर के टाइम फ्रेम पर भी रेड कैंडल बनी हुई है। और जब हम डेली पर आते हैं तो एक बहुत ही अलग सी चीज़ हमें दिखाई देती है, जिसको मैं जूम करके आपको बताता हूँ। इसको बोलते हैं इवनिंग डोजी स्टार। इसे डोजी भी बोल सकते हैं, इवनिंग स्टार भी बोल सकते हैं, जो बोलना बोलिए, क्योंकि जहां पर प्राइस ओपन हुआ था उसी के पास क्लोज हुआ है। 1670 पर ओपन हुआ, 1676 पर क्लोज हुआ है दोस्तों। तो इवनिंग डोजी स्टार टॉप पर बन गई है, गैप अप के बाद बनी है। तो जानते हैं इस कैंडल की खास बात क्या है, इसके बाद ट्रेंड रिवर्सल होता है, स्टॉक नीचे आता है। अब कल का दिन, कल तो छुट्टी है, फ्राइडे का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम HDFC bank का चार्ट खोलेंगे और हमें पता चलेगा कि कौन सी कैंडल बनी है। अगर रेड कैंडल बनती है तो ये फिर से नीचे आ सकता है, और अगर ग्रीन कैंडल बनती है तो ये ऊपर का ट्रेंड पकड़ लेगा। ओके, अब जरा समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। ये बहुत ही क्रिटिकल लेवल है जहां पर ये 1676 के लेवल पर टिका हुआ है दोस्तों। अगर हम लाइन चार्ट में इसको कन्वर्ट कर दें तो हम देखते हैं, इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूं कि ये स्टॉक यहीं से बार बार गिरा है। देखिए, एक बार, दो बार, तीन बार यहाँ से गिरा है और ये चौथी बार अटेम्प्ट कर रहा है। 52 वीक हाई इसने लगाया था अराउंड 4 मई को, 1726 1727 तक पहुंचा, उसके बाद ये गिरा ही गिरा है। ठीक है, और अभी रिसेंटली गिरा है, अब लेकिन ये उठ रहा है, तो it's a very good news. But ये जो चार्ट पैटर्न बना है ये थोड़ा मुझे कंफ्यूजन दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए बॉटम से जब ये उठा है तो बुलिश पियर्सिंग कैंडल बनी है, जो कि एक रिवर्सल कैंडल होती है। इसने ट्रेंड को रिवर्स कर दिया, ऊपर चली गई। ठीक है, यहाँ से आप देखिए ना कहाँ से उठाया इसको, 1587 से उठाया और अभी 1680 तक ले गया, मतलब ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का मूव मिल गया है। लेकिन अब टॉप पर जो इवनिंग स्टार डोजी बनी है ये थोड़ा डाउट दे रही है, तो आप फ्राइडे मॉर्निंग जल्दबाजी मत करिएगा। इसमें अगर आप होल्ड करके रखे हुए हैं तो ज़रा वेट करिएगा, नेक्स्ट कैंडल क्या बनती है, ठीक है, वही डिसाइड करेगी HDFC bank का फेट। वीक पर देख लेते हैं, वीक पर बुलिश है, कोई इशू नहीं है, ओके। और मंथली कैंडल भी ग्रीन है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म के लिए तो थोड़ा डाउट लग रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है। और इसकी जो न्यूज़ आई है दोस्तों, आप HDFC bank को HDFC bank के मर्जर की, जिसमें दीपक पारेख ने कंफर्म कर दिया है कि 1 जुलाई को कंप्लीट हो जाएगा ये मर्जर, तो it's a very good news for HDFC bank, okay. तो और Bank Nifty भी हायर एंड हाइज बना रहा है, तो Bank Nifty के साथ थोड़ा मैं आपको इसको दिखा देता हूँ क्या रिलेशन है और आपको फिर समझ में आएगा। यहाँ पर हम चले जाएंगे Bank Nifty और इसको हम कर लेंगे इसमें कन्वर्ट। देखिए ये डेली दोनों को एक ही टाइम फ्रेम पर हमें कंपेयर करना है। देखिए दोस्तों, अगर आपने मेरा पुराने वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा कि मल्टीपल चार्ट कैसे हम रिव्यू करते हैं, ठीक है। investing.com पर यहाँ पे कार्ड पे आपको लिंक मैंने दे दी है, ठीक है। देखिए ज़रा यहाँ पर क्या बना है, डोजी, यहाँ पर भी बन गई डोजी Bank Nifty में। तो भैया जब HDFC bank perform करता है तो Bank Nifty भी परफॉर्म करता है, और HDFC bank गिरता है तो Bank Nifty भी गिरता है। ये रिलेशन मैं आपको दिखाना चाह रहा था, ठीक है। आपको समझ में आ गया क्योंकि इसका वेटेज सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो अब Bank Nifty का जो फ्यूचर है वो भी HDFC bank पर टिका हुआ है। तो फ्राइडे जो भी कैंडल बनेगी वो इन दोनों का फेट डिसाइड करेगी। तो फिलहाल ये था रिव्यू HDFC bank का। Okay, hope you like this video. मुझसे जुड़ जाइए डेली एनालिसिस के लिए, Nifty, Bank Nifty और जो भी स्टॉक एनालिसिस हैं और लर्निंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। डेली एक से एक अच्छी रील बनाता हूं और लोगों को बहुत फ़ायदा हो रहा है, रील्स वायरल भी हो रही हैं और काफ़ी लोग जुड़ भी रहे हैं, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया, thanks for your time, keep learning, keep making profits.